सर्शेकाल दोस्तों मैं डॉक्टर अमर प्रीत सिंग बावा नर्सिंग होम बसी पठाना तों फिर तो अडेला रूबुरू हो रहे हैं आज एक बड़ा इंट्रेस्टिंग टॉपिक है क्योंकि साड़कुल भी जिड़े रोज मराधी जिंदगी विच पेशन्ट आंदे हैं असे भी अना कुल ही कुछ सिख दे हां देखके पेशन्ट करके डाग्नोस करके बड़ा ही सکुन मिलता है यह विच पेशन्ट दी हरानी बहुत पेशन्ट दो बड़ी हरान हों दा है विचंट्की चीज़ पता लगी तुसी सानुता किसें सी नहीं हे गाल्दस्षी नहीं सी सो आज दा टॉपिक है गया है एक एक्यूट अब्डॉमेंट जिड़ा के काफी वास्ट टॉपिक है गया वोदे विच्चों असी सिर्फ अपना इंटेस्टाइनल अब्स्ट्रक्शन ही लवांगे सो रिसेंट मेरकोल तिन केस आए एक देविच हिस्ट्री से की तिन दिन पहला दोस्ता ने पार्टी कीती फ्रैडे नाइट दा टाइम से गा काफी ड्रिंक विगरा कीती नॉन वेच्च खादा पेशन्ट कंफर्डेवल रहे राती खादा पीता सो गए स्वेरे उठके थोड़ी मुटी पेइन होई अगले नू अगला यही सोज़ा सी भी मैं अपनी पार्टी कीती है ताप पेइन है पेशन्ट ने केमिस्ट कोलो ही लेके जाके अपनी मेडिसन खाली एंट एसिड कैपसूल खाले दवाई पीली कंफर्डेबल हो गया कमते चला स्वेरे नू हुन तक थोड़ी थोड़ी हलकी हैं एक दो वामटिंग जागी हैं सन जेडियां के फिर उही रिलेशन होया भी मैं दारू जादा पीती है ताप मैंनो ओदे करके आई होनी है पेशन्ट अपने आपने आपनो कंसोल करदा दवाई खानदा तिन दिन उने लगा आते पेशन्ट ने चौते दिन पेशन्ट साड़कोल स्वेरे अर्ली मौनिंग साड़क चार पंच वजे प्रिजेंट किता देख्या पेशन्ट नो बहुत ज्यादा टेकिक आडिया जिदे विच के वदा हार्ड रेट होदा एक सो तीत उपर जा चुका से गा पेशन्ट न नहीं से हो रहा पर इननी ज्यादा पर्स डियाटी की यंग पेशन्ट नो फील हो रहा होएं मैं क्या कोई चीज मिस ना कर जाईए चलो हॉली हॉली एक्जामेन कीता पेशन्ट ना लग गया मैंनु क्लेनिक लिए की पेशन्ट इंटेस्टाइनल आप्स्रक्शन दे विच चला गया है मीन्स आंतरी दा पूरा बन पै गया है वही हिस्ट्री दे जा रहे हैं मैं ता जी टॉलेट भी जा आए हैं खुल के तुसी कह रहे हो बन पैरे मैं उन्होंनों एक्स्प्लेइन करें दी कोशिश कर रहे हैं आसी गा बट चलो पेशन्ट मेरे कहनते अल्ट्रासॉंड हो गया जिदे विच के परफूरेशन शो हो ग विंतें कहा जिद जानी बॉं-, ट्यमज हो एक यदिधी उस यह यह परफूरेशन के नहीं है क्या टिन पर्फूरेशन हो जुक्हीं गली-गली बोन सानों सारे इंटेस्टाइन उस था तो कटके करिनी पई उन्हानों हैंड ओवर कीती बाद देविच पता लगया भी है इंटेस्टाइन परफूरेशन करके पेशेंट साड़ा ओखा सीगा चलो पेशेंट साड़ा बेलकूल ठीक रहा पेशेंट आज का रहा है तंदरुस्ता है खांदा पिंदा पे आए परेदे विच यही सिगा भी पेशेंट तिन देन तो उन्हें अपड़ी अंगैली किती किसे डॉक्टर अच्छे कोल गया हुंदा ता इते तक नौबत नई सी आनी सो यह पेशेंट आया सेकेंड पेशेंट सेम हिस्ट्री ऑल्मो पेशेंट नो लग गया वी अदेन लग रहे है पेशेंट कुछ चौकलेट कुछ गंध मंद बारों खांदा जिस तरह के तड़ियां स्लेटियां हो गया या वाल हो गया कुछ है हो जे पेशेंट फिर काफी कॉमन हो देया पेशेंट दी सेत भी बहुत अच्छी नहीं सेग आल्टी मेड फिर पर्फूरेशन डाइगनोज होई देखिया गया पेशेंट दी आंतडी एक गुच्छा पर्याज देविच वाल भी फसे हन स्लीटियां भी फसी होई हन विच तिनाल कुछ ना कुछ छोटे मुटे पिन निया खा दे उनानों मिल गए पेशेंट नों सो एक साइकॉलिजिकल बहुत अच्छे नहीं होंदे जिस करके के हिस्ट्री भी सानू प्रॉपरेदे विच नहीं मिल दी पेशेंट दा भी सारा सानू इंटेस्ट आइंग जितने जितने वो फसे होई सी के तिन थावाँ तो कट दे के चीजां कटनी है परियां पेशेंट दा दुबारा सीटी स्कैन होया जो के चलो अपरेशन तो बात बिलकुल ठीक सी अज यह पेशेंट भी तंदरुस्त है जिड़ा एक्यूट अब्डॉमेंट जिस्तों अपर टॉपिक शुरू किता सीगा जिड़ा के फाइनली इंटेस्ट आनल अबस्ट्रक्शन या अंतरिया दे बंदे विच कनवर्ट होंदा है वो आजकल बहुत ही कॉमन हो गया है आज ही बच्चा 19 साल दी लड़की है चार उस पेशन्ट दे भी प्रावलम में ही सीगे मेरे बार बार पेइन हुंदी है पर मैं जो गरम पानी दी बाटल फेर लेनी है पेट ते ता मैं बिलकुल ठीक हो जनी है तो डॉक्टर भी बहुता कंसर्ण शोर नहीं किता भी जेड़ी बाटल फेरन दे नाल पेइन ठीक हो जनी है ते वह बहुती शैद कोई सीरियस चीज ना हुए जो आज चौथा दिन हो गया सीगा पेशेंट जाके जो प्रेजेंट कीता थे उदे काफी बड़ा मास अब्डॉमें दे विच राइड साइड दे बन गया सीगा जो के क्लिनिकली मैंनों लग रहा सीगा अपने एक्सपीरियंस तो भी एहे किदरे अपेंटिक्स फट गी तो ओधा एहे गुच्छा बन गया है जो अल्ट्रा साइड कीता गया ओही काल होई जड़ी जदो पेशेंट नों दर्द होंदे सीगी हो गरम पानी थी बॉटल फेर लेंदे सीगी कदी पुठी लेट की कदी सिद्धी लेट की उन्हों ट्रेंपररिली रिलीफ मिल जान दा सीगा पर उन्हों एहो जी स्टेज ते आया भी ना आसी एस टेम कोई जादा हो दी सरजरी कर सकते हैं ना कुछ जाए तो पेशेंट हों कंजर्वेटिव ते रखके फिर एक प्लैन सानू करना पेणा भी जिड़ मिने बाद दी बेसिक सरजरी किती जाया सो दोस्तो बेसिकली साड़ केन दा मतलब है कोई भी एहो जी चीज जिसते विछ तनो उल्टियां जिदा कोई एक्स्प्लैनिशन नहीं है तनो बार बार लेटरी नाना बार बार पेट फुलना अपने आपने आपनो चुठी तसली दिलासा ना देओ एक चंगा पेट वाले डॉक्टर को जरूर जाओ बेसिक टेस्ट जो डॉक्टस अब केन गे चाहे ओल्टरसाउंड है चाहे एक्सरेय है चाहे बलड इन्वेस्टिकेशन्स है उन्हानों प्रॉपरली फॉलो करो ताके जड़ी इहें डिजीज है वो छोटी इनिशली ही डाइगनोस करके तक जो कुछ भी होना है वो तरड़ा सस्ता और वदिया हो सके क्योंकि बात देविच जड़ीज हैं हैं काफी कॉस्टि सर्ज़ीज हों दिया हैं फिर पेशन्ट नों काफी दुख और दुनों पासे अपना मनी प्रॉलम दे वाले पास से भी फेस करना पैंदा है तो दोस्तों ये सीगियां साड़ी अपनी परसनल जड़ीयां साड़े आहां रीसेंट केसिज आए जिदे विच सानु फील हुंदा है कि अभी पेशन्ट किदरे पहले दिन आया हुंदा या टाइम ते आया हुंदा ता पेशन्ट दी ओ स्टेज हुंदा नहीं से ओनी जिन्नक के ओखा हो पुगते गए हन सो एक वरी फेर कोई भी एक्यूट अब्डॉमेन किते पेट फुल रहा है कोई पार्टी ज़्यादा होगी है डॉक्टर को लो कुछ भी नाल लकाओ जाके अपने इन्वेस्टिकेशन करो जिस तरह जिस तरह डॉक्टर गैड कर रहे हैं फॉलो करो ताके अपनी डिजीज तो तुसी जल्दी निजात पासको तैंक यू दोस्तों